कि चलिए दोस्ता आपको इसका जो आवाज है यह सुनाई देते हैं कि आभी सुन पारें को कुछ इस तरह से आता है और जो इस्टेरिंग रिस्पॉंस तो काफी जबर्दस्त दिया हुए पचास तरह में तो मुझे कोई भी ट्रेक्टर रहसा नहीं लगता जो इसका सामना कर सकेगा नमस्कार मरितेश कुलार आज हम देखने गला महंदरा अर्जुन नवोच छेसो पाज डिया इक फियेज जो की एक पचास तरह पी का ट्रेक्टर है और यह अपने कैटिगरी में सबसे बेश ट्रेक्टर माना जाता है और ऐसा मैं क्यूब ओर रहूँ आप आगे वीडियो में जान जाएंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं इंडर ट्रेक्टर टेक के सांथ दोस्तो राइट साइट से अब यह ट्रेक्टर के लुक को देख सकते हैं यह बिल्कुल यह पुराने अरजिन नोवा 605 DII के हिसाब से ही बनाया गया है और इसमें आपको सिंगल पीस बॉनेट मिलता है इसको ओपन करने के लिए यहाँ पर अलग से यह लिवर दिया हुआ है इन नेज फिल उपम के साथ में आता है और फोर सिंगल होने काजा से इसको जो इसमूदने से काफी अच्छा है आपको वाइब्रेशन इसमें ना के बराबारी फिल होता है इसके लावा इसमें ड्राइट टाइप का बड़े साइज में फिल्टर मिल जाएगा और सामने बड़े साइज में ड्राइटर दिया हुआ है और इसके प्रोटेक्शन के लिए लग से हाँ पर नेट मिल जिसके लावा आप राइट साइट से पूरे इसके ब्लॉक को देख सकते हैं और इसके जो सेलेंसर पाइप है कुछ इस प्रकार से आया हुआ है और दोस्तों अगर इसके पावर फियर की बात करें तो यहां ट्रेक्टर 48.7 HP का पावर 2100 इंटर आर्पीम पर और लगभग 214 निटर मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करें और चिन किसान भाईयों को टॉर्क का मतलब नहीं पता है कि जिस ट्रेक्टर में टॉर्क है जितना वारेंटी देखने पर मिल जाएगा इसके लावर इसके जो सर्विस इंटर वन है यह आपको 400 गंटे का मिलता है मतलब एक सीजन तक तो आप बिल्कूल आसानी से इससे चला सकते हैं और लंबर सर्विस इंटर और और पैसा दोनों का बचत हो जाता है तो मेंद्रा ने इसम इसमें 95-20 के बड़े फ्रंट टायर दिया हुआ है और इस अब जो नट बोल्ट है कॉलर के साथ में मिल जाएंगे और जो प्रोपेलर साफ्ट आया हुआ है फ्रंट वील में पार ट्रास्मिट करने के लिए उसको बिर्कूल बीचो बीच बीच पुछी सरस लाए गया और यहां नीचे से आप इसके पूरे डिजाइन को देख पार हो इसके लाव अगर इसके इस्टेरिंग की बात करें तो इसमें डवल इतनी पार इस्टेरिंग मिल जाए है जो की बिल्कुई बैनस कंडिशन में चलता है और यहीं अगर इसके रिया टायर की बात करें तो इसमे मिल जाए और यहां से आप इसके पूरे लुक को देख पा रहे होंगे इसमें आप कमपणी ने 50 HP के हिसाब से काफी जबरदस 2700 kg का लिफ्टिंग कैपसिटी दिया हुआ है जी यहां के साथ हो इसमें 50 HP में आपको 2700 kg का लिफ्टिंग कैपसिटी मिल जाएगा जो कि सायद ही कोई और जो कमपणी है जो इस एशपी का टेगरी में दिफ्टिंग के लावा इसका जो पीटियो यहां 41.6 HP का मिल जाएगा जो कि पांसले स्टेंडर्ड और रिवर्स पीटियो के साथ में आता है और यहां पर डुवल डेसी वार्व दिया हुआ है और इसको इसका निकले जो लिवर है आपको इहां पर मिल जाएगा इसके लावा इसके जो सेंसर है इसके भी चेंज किया गया है इसमें आप आपको नया वाला ADDC सेंसर मिल जाता है और इसका जो हीचिंग पॉइंट है इसको भी आप ऊपर नीचे कर और इसका जो एक्सल है यह भी आ हुआ है मतलब आप पचास च्पिकटिक के को ट्रेक्टर लेने क्या सोच रहा है तो आप इस ट्रेक्टर को आँख बंद करके ले सकते हैं यह ट्रेक्टर आपको कभी भी निराश्ट नहीं करेगा यहां पर पीटियो पावर और एसेपसी सरी चीजों को बताया गया और यहां अधिकतर यूज में लिया जाता है और किसान साथे इसका जो प्लेट फॉर्म है इसे भी आप देख पा रहे हैं कि कितना फ्लेट और काफी अच्छे तरीके से इसे दिया हुआ है और अगर आप किसी ऐसे ट्रेक्टर के बारे में जानते हैं जो कि आपको लगता है कि 50 HP का 9.6.5 Dips से बहतर है तो आप हमें कमेंड बॉक्स में इस ट्रेक्टर का नाम बता सकते हैं और वह ट्रेक्टर आपको इससे बहतर क्यों लगता है उसे भी जरूर बता है और दोस्तों 50 HP का टीगरी इसके ट्रेक्टर देखने के लिए आप उपर आई बटन में क्लिक करके भी और भी ट्रेक्टर देख सकते हैं राइट साइड में आपको मेटल का टूल बॉक्स मिल जाएगा प्लस उपर शेड में के लिए दो फूटी स्टेप दिया हुए है और दोनो साइड में आपको ये ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं जो कि प्रिमियम ने इसका अहसास दिलाता है इसके लावा इसमें आपको 60 लिटर का मैटल के डिजर टैंक देखने को मिल जाएगा और यहीं आप इसके प्लेटफॉर्म और डैशबॉर्ट से पूरे फेंडर को देख सकते हैं और यहाँ से आप इसके पूरे मीटर को देख पा रहे होंगे हैं इसमें यहाँ पे प्रकार से दिया हुआ है काफी सूंत कर दिया गया है और इस साइड में आपको कॉमिनेशन टाइप का स्रीच मिल जाएगा बात कर इसके गेर बॉक्स का तो इसमें 12345 और हाई-लो मेडियम के साथ में 15 फॉरड प्लस 15 दिवस गेर मिल जाता है और इसके जो गेर बॉक्स है यह सिंक्रोमेश टाइपर दिया हुआ जिसमझा से इसको आफ फिफ्ट गेर से से सेकेंड फर्स्ट में भी बढ़े असानी से शिफ्ट कर सकते है बीना किसी आवाज तो मेहंदरा ने अपने इस पचास श्पी ट्रेक्टर में भी आप सिंक्रोमेश टाइपर गेर बॉक्स प्लस यहां से आप इसके पूरे पैकिंग अगरे को देख पा रहे होंगे काफे अच्छा तरीके से किया गया है और इसके फोर्विल को इंगे जो डिसिंगेज करने के लिए साथे साथ आप यहां पर निफ्रेंशियल लॉग भी मिल जाएगा और इसके क्लश की बात करें प्लस जो फेंडर है यह भी काफी अच्छे लंबे चौड़े डिजाइन किया हुए तो दोस्तों मेंदर ने अपने इस 50 HP के ट्रेक्टर में एकसल गेर बॉक्स, पीडियो, हाइड्रोलिक, इंजन, सरी चीजों को काफी बहतर दिया हुए है इस विज़स्ते इसमें कमी नि नमस्कार